श्री भक्तमाल में भक्ति तथा ज्ञान के प्रकाशक आचार्य महर्षि जमदग्नि। विश्वामित्र जी के पिता का नाम गाधि था। गाधि बड़े ही धर्मात्मा राजा थे। उनके सत्यवती नाम की एक कन्या थी। कन्या जब विवाह योग्य हुई तो महर्षि ऋचिक महाराज के पास आई। ऋचिक मुनि ने राजा से सत्यवती की याचना की। अरण्यवासी वृद्ध ऋषि को देख करके राजा दुखी हुए। अपनी प्यारी कन्या को ऋषि को कैसे दें? ना दे तो ऋषि शाप दे देंगे। अतः उन्होंने कहा, भगवान, हमारे वंश में ऐसी प्रथा है कि कन्या के पति से कुछ शुल्क लेते हैं। आप यदि एक हजार श्यामकरण श्वेत घोड़े हमें दें तो आपके साथ हम अपनी कन्या का विवाह करते हैं। ऋषि राजा के अभिप्राय को समझ के वे योग बल से वरुण के पास गए और उनसे एक हजार श्यामकरण घोड़े ला करके राजा को दे दिए। राजा ने विधि पूर्वक सत्यवती का ऋचिक महामुनि के साथ विवाह कर दिया। महाराज गाधी के कोई पुत्र नहीं था। सत्यवती की माता ने अपनी लड़की से कहा, तेरे पति सर्वसमर्थ ऋषि हैं, उनसे ऐसा वरदान मांग कि तेरे भाई हो जाए। सत्यवती ने अपनी माता की प्रार्थना ऋचिक मुनि से कही और अपने भी एक पुत्र हो ऐसी इच्छा प्रकट की। ऋषि ने दो चरु मंत्र बल से तैयार की। एक में तो शास्त्र धर्म वाली शक्ति स्थापित थी और अपनी पत्नी के लिए ब्रह्म शक्ति। दोनों चरु वे अपनी पत्नी को देकर के चले गए। माता ने समझा कन्या वाला चरु अच्छा होगा, अतः उसने अपनी कन्या वाला चरु खा लिया और कन्या ने माता वाला। ऋषि को जब मालूम हुआ तो उन्होंने कहा, तेरी माता के ब्राह्मण तेज वाला पुत्र होगा और तेरे पुत्र होना चाहिए क्षत्रिय कर्म वाला, किंतु पुत्र ऐसा ना होकर के पौत्र ऐसा होगा। माता के गर्भ से जो पुत्र हुआ वह विश्वामित्र मुनि हुए, जो क्षत्रिय होकर भी ब्राह्मण हुए और सत्यवती के महर्षि जमदग्नि हुए। उनके पुत्र परशुराम जी ब्राह्मण होकर भी क्षत्रिय कर्म वाले हुए।
महर्षि जमदग्नि सदा तपस्या में ही लगे रहते थे। वैदिक कर्मों को करते रहना ही उनका कार्य था। एक बार सहस्त्र अर्जुन शिकार खेलते हुए महर्षि जमदग्नि के आश्रम पर आ पहुँचे। राजा को देख करके ऋषि ने शास्त्र की विधि से उनका सत्कार किया और सेना सहित उन्हें भोजन के लिए निमंत्रित किया। महर्षि जमदग्नि ने अपनी तपस्या के प्रभाव से कामधेनु द्वारा संपूर्ण सेना को भांति भांति के भोजनों से संतुष्ट किया। कामधेनु की ऐसी करामात देख करके राजा ने उसे महर्षि से मांगा। ऋषि ने कहा, राजन, मेरे समस्त यज्ञ याग कार्य इसी कामधेनु पर निर्भर हैं। इसे मैं देकर के कर्महीन बन जाऊँगा। राजा ने नहीं माना। वे गौ को ज़बरदस्ती लेकर के चले गए। महर्षि चुपचाप बैठे रहे। जब इनके पुत्र परशुराम जी ने ये सुना तो वह फरसा लेकर के महिष्मतीपुरी नगरी में गए और सहस्त्र अर्जुन को मार करके गौ ले आए और आकर के पिता से सब हाल सुनाए। इस बात को सुनकर के महर्षि जमदग्नि बड़े दुखी हुए। उन्होंने अत्यंत दुख के साथ कहा, हे महाबाहो परशुराम, तुमने ये अच्छा नहीं किया कि सर देव में राजा का वध कर डाला। हम ब्राह्मणों का एकमात्र धन क्षमा ही है। पिता, क्षमा के ही कारण हम ब्राह्मण जगत पूज्य हैं। इस क्षमा के ही गुण के कारण लोक पिता में ब्रह्मा जगत गुरु होकर परमेष्टि पद को प्राप्त हुए हैं। परम क्षमाशील महर्षि जमदग्नि सुखपूर्वक अपने आश्रम में रहने लगे। उस समय के प्राय समस्त राजा दुष्ट हो गए थे। राजाओं के रूप में सभी असुर उत्पन्न हुए थे। सहस्त्र बाहु के दुष्ट पुत्रों ने तपस्या में लगे हुए महर्षि जमदग्नि का सिर काट लिया और इससे वे दुष्ट प्रसन्न हुए। ऋषि के लिए इसमें दुख की कोई बात नहीं थी। वे स्वर्ग में जाकर के सप्त ऋषियों के साथ बड़े सुख से रहने लगे। जमदग्नि सप्त ऋषियों में से ही एक ऋषि हैं। पिता की मृत्यु के बाद सुनकर के परशुराम जी अपने क्रोध को नहीं रोक सके और पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए उन्होंने कई बार क्षत्रिय वंश का संहार किया।
महर्षि जमदग्नि की क्षमा, कार्य तत्परता और अतिथि सत्कार ऐसे गुण हैं जो समस्त मानव जाति के लिए आदर्श हैं। वे क्षमा की तो मूर्ति ही थे। श्री भक्तमाल में भक्ति तथा ज्ञान के प्रकाशक आचार्य मार्कंडे जी। मार्कंडे मुनि महर्षि मर्कंडु के पुत्र थे। ये भृगुकुल में उत्पन्न हुए थे। यज्ञोपवीत संस्कार हो जाने पर ये ब्रह्मचर्य व्रत को धारण करके वेद अध्ययन करने लगे और वेद पारंगत होकर के तप और स्वाध्याय में लग गए। वे ब्रह्मचारी वेश में रह करके अग्नि, सूर्य, गुरु, ब्राह्मण और आत्मा में श्री हरि का पूजन करने लगे। वे प्रातःकाल के और सायकाल भिक्षा मांग करके लाते और गुरु को अर्पण करते और गुरु की आज्ञा मिलने पर मौन होकर के एक समय भोजन करते। गुरु की आज्ञा ना मिलने पर ये किसी किसी दिन निराहार ही रह जाते थे। इस प्रकार मार्कंडेय मुनि जी ने दस करोड़ वर्ष पर्यंत श्री हरि की आराधना करके दुर्जय काल को भी जीत लिया था। उनके इस प्रकार मृत्यु को जीत लेने पर ब्रह्मा, शिव, भृगु, दक्ष और नारद आदि को बड़ा आश्चर्य हुआ। इस प्रकार नैष्टिक ब्रह्मचर्य व्रत धारण करके तथा इंद्रिय जय के द्वारा अंतःकरण को राग आदि दोषों से रहित करके भगवान अधोक्षज का ध्यान करते हुए मुनि को छह मनवंतर अर्थात सत्रह सौ युगों की चौकड़ी, एक हजार सात सौ चार युगों की चौकड़ी का काल बीत गया। वैवस्वत नामक सातवें मनवंतर में इस मनवंतर में के पुरंदर नामक इंद्र ने इस भय से कि कहीं मेरे पद को छीन न लें, इनके तप में विघ्न करने का निश्चय किया। उसने उन्हें तप से डिगाने के लिए गंधर्व, अप्सरा, कामदेव, वसंत ऋतु, मलयानिल तथा लोभ और मद को भेजा। ये लोग हिमालय के उत्तर की ओर पुष्पभद्रा नदी के तट पर अवस्थित मुनि मार्कंडे के आश्रम में पहुँचे और सब लोग मिलकर के मुनि के ध्यान को भंग करने की चेष्टा करने लगे।
परंतु इन सबके प्रयत्न भाग्यहीन के उद्योग की भांति सर्वथा निष्फल हुए और ये सब उन तेजस्वी मुनि के तेज से चलने लगे। अंततः जिस प्रकार किसी विषधर सर्प को छेड़कर बालक भय से पीछे हट जाते हैं, उसी प्रकार ये इंद्र दूत निराश होकर के वहाँ से लौट गए। इंद्र उन सबको हतप्रद एवं मलान मुख देख करके तथा उनसे उन ब्रह्म ऋषि का प्रभाव सुन करके परम विस्मित हुए। ऋषि के तप से प्रसन्न होकर के भगवान श्री हरि उन पर अनुग्रह करने के निमित्त नर नारायण के रूप में उनके सामने प्रकट हुए। उन तपामूर्ति ऋषि प्रमुख को देखते ही मुनि उनके चरणों में लौट के और उनकी स्तुति करने लगे। भगवान नारायण बोले, हे ऋषि श्रेष्ठ, तुम्हारी निर्दोष भक्ति से हम अत्यंत प्रसन्न हुए हैं। अतः तुम हमसे इच्छित वर मांगो। तो ऋषि बोले, भगवान, आपने कृपा करके मुझे अपने सुर मुनि दुर्लभ दर्शन से कृतार्थ किया। इससे बढ़कर मैं कौन सा वर आपसे मांगू? तथापि मेरी इच्छा है कि जिस आपकी माया से ये सत वस्तु भेद युक्त प्रतीत होती है, उस माया को मैं देखना चाहता हूँ। नर नारायण तथास्तु कह करके बद्रिका आश्रम को चले गए। इधर ऋषि ये सोचते हुए कि उस माया का दर्शन मुझे कब होगा, अपने आश्रम में ही रह करके अग्नि, सूर्य, चंद्रमा, जल, भूमि, वायु, आकाश और आत्मा में तथा अन्यत्र सब जगह सर्वव्यापी श्री हरि का ध्यान करते हुए मानसिक उपचारों से उनकी पूजा करने लगे। सायकाल का समय है, मुनि नदी तट पर संध्या कर रहे हैं। इतने में वे क्या देखते हैं कि अकस्मात वायु बड़े ज़ोर से चलने लगी। उस प्रचंड वायु के साथ ही आकाश में भयानक मेघ घुमड़ आए और उनमें बिजली की चमक के साथ कड़कड़ाहट का शब्द होने लगा। देखते देखते मूसलाधार वृष्टि शुरू हो गई। इधर चारों समुद्र बड़े प्रचंड वेग के साथ भूमंडल को ग्रास करते हुए दिखाई देने लगे और बात की बात में सर्वत्र जल ही जल हो गया।
सप्तदीप, नवखंड तथा सप्त कुलाचलों सहित समस्त पृथ्वी मंडल ही नहीं, अपितु आकाश, स्वर्ग, तारागण और दिशाओं सहित सारी त्रिलोकी जलमग्न होगी। उस अनंत महाअर्णव में अकेले मार्कंडे ही रह गए। वे जटाओं को बिखेर करके बावले और अंधे के समान इधर उधर भटकने लगे। बड़े बड़े मगर उनकी देह को नोचने लगे तथा वायु के प्रबल झकोरों एवं उताल तरंगों के थपेड़ों से उनका शरीर जर्जर हो गया। इधर भोग प्यास उन्हें अलग सताने लगी। सर्वत्र घोर अंधकार छा जाने के कारण उन्हें कुछ नहीं सूझता था। उन्हें कभी शोक शोक होता, कभी मोह होता, कभी सुख की अनुभूति होती और कभी मृत्यु के समान कष्ट होता। इस प्रकार विष्णु की माया से मोहित हुए मुनि को उस समुद्र में भ्रमण करते एक शंख वर्ष बीत गए। इस बीच में उस महान जल राशि के किसी कोने में पृथ्वी का कुछ भाग दिखलाई देने लगा और उस पर फलों और पत्तों से लदा हुआ वट बरगद का एक छोटा सा पौधा दिखाई दिया। साथ ही उसके ईशान कोण की शाखा के एक पर्णपुट दोने में सोया हुआ एक तेजस्वी बालक देख पड़ा। उसके प्रकाश से सभी दिशाएँ आलोकित हो उठी। उसका मरकत मणि के सदृश श्यामरण शोभायमान मुख कमल, शंख के समान बल पड़ी हुई ग्रीवा, विशाल वक्षस्थल, सुंदर नासिका और धनुष के समान भौहें। मन को मोह लेती थी। उनके दोनों कानों में दाड़िम के फूल खोसे हुए थे। वह अपने सुंदर हाथों से अपना चरण पकड़ करके उसका अंगूठा चूस रहा था। उस मनोहर मोती बालक को देख करके मुनि को बड़ा आश्चर्य हुआ। उनके दर्शन मात्र से उनकी सारी व्यथा दूर होगी और मारे आनंद के उन्हें रोमांच हो आया। वे खिसक करके उस बालक के समीप चले गए। ज्यों ही वे उनके समीप गए, उन्हें ऐसा प्रतीत हुआ मानो उस बालक के श्वास के साथ वे उनके उदर में भीतर मच्छर की भांति खींचे चले जा रहे हैं। थोड़ी ही देर में उन्होंने अपने को उस बालक के उदर के भीतर पाया।
वहाँ उन्होंने सारे जगत को उसी रूप में पाया, जिस रूप में उन्होंने प्रलय के पूर्व उसे बाहर देखा था। यह सब दृश्य देख करके उन्हें परम विस्मय हुआ। कुछ क्षण के अनंतर वे उसी बालक के श्वास के द्वारा प्रेरित होकर के बाहर निकल आए और पुनः उसी प्रलय समुद्र में जा पड़े। बाहर निकल करके उन्होंने उस बालक को उसी अवस्था में अपनी और प्रेम पूर्ण कटाक्ष से देखते हुए पाया। उसकी मंद मुस्कान से आकर्षित होकर के वे उसके समीप जाकर के उसे आलिंगन करना ही चाहते थे कि वे योग अधिपति बालवेशधारी भगवान एकाएक अंतर ध्यान हो गए। उनके अंतर्ध्यान होते ही वह वट वृक्ष और वह परले समुद्र सारा का सारा क्षण भर में विलीन हो गया और मुनि अपने आश्रम में पूर्ववत स्थित हो गए। उन्होंने मन ही मन भगवान नारायण की माया को प्रणाम किया और हृदय से उन मायेश्वर की शरण हो गए। एक प्रसंग में एक स्वयं मुनि समाधि लगाए अपने आश्रम में बैठे थे। इतने में देवाधिदेव भगवान शंकर जगत जननी पार्वती के साथ नदी पर सवार होकर के आकाश मार्ग से उधर की ओर निकले। मुनि की शांत भाव से बैठे देख करके पार्वती जी भगवान शंकर से बोली, भगवान, ये कोई महातपस्वी मुनि मालूम होते हैं, इन्हें रिद्धि प्रदान कीजिए, क्योंकि सारी तपस्याओं को सिद्ध करने वाले आप ही हैं। तो शंकर जी बोले, हे पार्वती, ये मार्कंडे मुनि भगवान पुरुषोत्तम के बड़े भक्त हैं, अतः ये तप के द्वारा कोई सिद्धि नहीं चाहते। अधिक क्या कहूं, इन्हें मोक्ष की भी परवाह नहीं है, फिर संसारिक सुखों की तो बात ही क्या है। तथापि हे पार्वती, हम चल करके थोड़ी देर इनसे वार्तालाप करें, क्योंकि साधु समागम से बढ़कर के संसार में कोई लाभ नहीं। ये कहकर के जगत नियंता भगवान शंकर मुनि के समीप के, किंतु मुनि की वृत्तियाँ ब्रह्म में लीन होने के कारण उनका बाह्य ज्ञान लुप्त हो गया था, अतः उन्हें जगत आत्मा शिव पार्वती के आने का पता नहीं लगा। ये देख करके भगवान शंकर अपनी योग माया के प्रभाव से मुनि की हृदय गुफा में प्रविष्ट हो गए। मुनि ने देखा कि उनके हृदय में एकाएक एक पीली जटाओं वाली त्रिशूल, धनुष, बाण तथा ढाल तलवार से सुसज्जित शीर में व्याघ्र चमन लपेटे, रुद्राक्ष माला, डमरू, नरकबाल और फरसा धारण किए तीन नेत्र और दस भुजाओं वाली मूर्ति प्रकट हो गई। इस विकराल मूर्ति को हृदय स्थित देख करके मुनि को बड़ा आश्चर्य हुआ और इसी आश्चर्य में उनकी समाधि टूट गई। मुनि ने आँख खोल करके देखा तो सामने भगवान रुद्र पार्वती सहित अपने गणों को साथ लिए खड़े हैं। मुनि ने उन्हें साष्टांग प्रणाम किया और पार्वती सहित उनकी भक्ति पूर्वक पूजा की। उनकी पूजा से प्रसन्न होकर के भगवान शंकर बोले, हे मुनि, हम तुम्हारी भक्ति से बहुत प्रसन्न हैं। अरे हमसे इच्छित वर मांगो। ब्रह्मा, विष्णु और मैं तीनों ही वर देने वालों में श्रेष्ठ हैं। तुम्हारी तरह जो लोग हम तीनों की समान भाव से भक्ति करते हैं तथा जो शांत, निसंग, निर्वैर प्राणी मात्र के प्रति ध्यान करने वाले और सर्वत्र समदृष्टि रखने वाले हैं, उनकी इंद्र आदि लोकपाल ही नहीं, अपितु हम तीनों भी वंदना और सेवा पूजन करते हैं। क्योंकि आप लोग हम तीनों में, अपने में और जगत के अन्य प्राणियों में अनुमात्र भी भेद नहीं देखते। अतएव हम लोग आप जैसे ब्राह्मणों का भजन किया करते हैं। तीर्थ और देवता तो चिरकाल पर्यंत सेवा करने पर फल देते हैं, किंतु आप जैसे साधु पुरुष तो दर्शन मात्र से ही कृतार्थ कर देते हैं। जो तुम्हारी भांति चित्त को एकाग्र करके तप से ध्याय और संयम में रत रहते हैं, उन ब्राह्मणों को हम सदा नमस्कार किया करते हैं। आप सदृश्य महा अनुभवों के दर्शन अथवा नाम सुनने मात्र से ही महापातकी और चंडाल भी शुद्ध हो जाते हैं। फिर जिन्हें आप लोगों के साथ संभाषण आदि का सौभाग्य प्राप्त होता है, उनकी तो बात ही क्या है। भगवान शंकर के इन वचनों को सुनकर के ऋषि गदगद हो गई। वे बोले, भगवान, मैं तो आपके दर्शन मात्र से कृतार्थ हो गया और वरदान क्या मांगूं? तथापि आपसे मेरी यही प्रार्थना है कि मेरी भगवान अच्युत और उनके भक्तों में तथा आप में अनन्य भक्ति हो।
तो शंकर जी बोले, हे विप्रवर, तुम्हारी ये अभिलाषा पूर्ण हो। इस कल्प के अंत तक तुम्हारी कीर्ति अटल रहेगी और तुम अजर अमर होकर के रहोगे। तुम्हें त्रिकाल विषयक ज्ञान विज्ञान वैराग्य और प्राणों का आचार्यत्व प्राप्त होगा। ये कहकर के भगवान शंकर वहाँ से चले गए और महामुनि मार्कंडे योग का महान सामर्थ्य तथा भगवान जनार्दन की एकांत भक्ति प्राप्त करके भूलोक में विचरने लगे और अब भी उसी प्रकार विचरते हैं। वे लोक में चिरंजीव के नाम से विख्यात हैं। बृहन नारदीय पुराण के अनुसार महर्षि मृकंडु के तप से प्रसन्न होकर के भगवान नारायण ने ही पुत्र रूप में उनके यहाँ जन्म ग्रहण किया था। श्री भक्तमाल में भक्ति तथा ज्ञान के प्रकाशक आचार्य श्री कश्यप जी। समस्त लोकों के पिता में भगवान ब्रह्मा ने ही इस चराचर सृष्टि को उत्पन्न किया है। सृष्टि की इच्छा से उन्होंने छह मानसिक पुत्र उत्पन्न किए हैं, जिनके नाम मरीचि, अत्रि, अंगरा, पुलास, पुलय और क्रतु हैं। मरीचि के पुत्र कश्यप हुए। दक्ष प्रजापति ने अपनी तेरह कन्याओं का विवाह इनके साथ कर दिया। उनके नाम ये हैं अदिति, दिति, धनु, काला, तनायु, सिंहिया, क्रोधा, प्राधा, विश्वा, विनीता, कपिला, मुनि और कद्रु। इन सब की इतनी संतानें हुई कि उन्हीं से ये संपूर्ण सृष्टि भर गई। अदिति से समस्त देवता तथा बारह आदित्य हुए। सभी दैत्य दिति के पुत्र हैं। धनु के दानव हुए, काला और दनायु के भी दानव ही हुए। सिंहिका से सिंह व्याघ्र हुए, क्रोधा के क्रोध करने वाले असुर हुए, विनीता के गरुड़, अरुण आदि छह पुत्र हुए, कद्रु के सर्प नाग आदि हुए, मनु से समस्त मनुष्य उत्पन्न हुए। इस प्रकार समस्त स्थावर जंगम, पशु पक्षी, देवता, दैत्य, मनुष्य, हम सब सगे भाई भाई हैं। एक कश्यप भगवान की ही हम संतान हैं। वृक्ष, पशु, पक्षी, हम सब कश्यप गोत्रीय ही हैं। इन तेरह कन्याओं में अदिति भगवान कश्यप की सबसे प्यारी पत्नी थी।
उन्हीं से इंद्र आदि समस्त देवता हुए और भगवान वामन ने भी इन्हीं के यहाँ अवतार लिया। इनका तप अनंत है, इनकी भक्ति भगवत भक्ति अटूट है। ये दंपति भगवान जी के परम प्रिय हैं। तीन बार भगवान जी ने इनके घर में अवतार लिया। अदिति और कश्यप के महातप के प्रभाव से ही जीवों को निर्गुण भगवान जी के सगुण रूप में दर्शन हो सके। कश्यप अदिति महातप कीना, तिन कहूं मैं पूरब बर दीना। भगवान जिनके पुत्र बने उनके विषय में अधिक क्या कहा जा सकता है। भगवान कश्यप की पुराणों में बहुत सी कथाएं हैं। उनमें से वामन, बलि, अदिति आदि के प्रसंग में बहुत सी आ गई हैं। अतः उनके संबंध में इतना ही कहना पर्याप्त होगा कि ये महान भाव भगवान जी को निर्गुण से सगुण साकार बनाने वाले हैं तथा हम सब जीवों के आदि पिता हैं। श्री भक्तमाल में भक्ति तथा ज्ञान के प्रकाशक आचार्य श्री पर्वत जी और श्री पराशर जी। श्री पर्वत जी, इनकी देव ऋषियों में गणना है। महाभारत में इनका और श्री नारद जी का अनेक स्थलों पर साथ साथ वर्णन पाया जाता है। श्री नारद जी की ही तरह ये भी विचरणशील स्वभाव के हैं। लिंग पुराण एवं अद्भुत रामायण में कथा आती है कि एक बार श्री नारद जी और श्री पर्वत जी दोनों मित्र साथ साथ विचरते हुए श्रीनगर के राजा अम्बरीश जी के यहाँ गए। राजा ने इनका बड़ा स्वागत सत्कार किया और अपनी लाडली बेटी जिसका नाम श्रीमती था उसको बुला करके मुनि के चरणों में प्रणाम करा करके उसके भाग्य के संबंध में जिज्ञासा की। दोनों ही मुनि श्रीमती के सुंदर रूप एवं शुभ लक्षणों पर मोहित होकर के उसको पृथक पृथक राजा से मांगने लगे। राजा का ये उत्तर मिलने पर कि कन्या जिसको जयमाला पहना दे वही ले जाए। दोनों पृथक पृथक भगवान जी के यहाँ गए और दोनों ने ही उनसे सब वृत्तांत कह करके अपना अपना मनोरथ प्रकट किया। नारद जी ने पर्वत ऋषि का मुख बंदर का सा और पर्वत ने नारद मुनि का मुख लंगूर सा कर देने के लिए पृथक पृथक प्रार्थना की और साथ ही ये भी प्रार्थना की कि राजकुमारी को ही वह रूप दिख पड़े, दूसरे को नहीं।
भगवान जी ने दोनों से अयम अस्तु कहा। तत्पश्चात दोनों ही राजा के यहाँ गए। राजा ने बुला करके कहा, दोनों ऋषियों में से जिसे चाहो उसे जयमाल पहना दो। कन्या जयमाल लिए खड़ी है। उसे वहाँ एक बंदर, एक लंगूर और एक सुंदर धनुष बाणधारी पुरुष देख पड़े। ऋषि कोई नहीं देख, वह ठिठक कर रह गई। संकोच का कारण पूछे जाने पर उसे जो दिख रहा था वह उसने कह दिया और जयमाल धनुषधारी पुरुष भगवान श्री राम के गले में डाल दी। भगवान उसे लेकर के अंतर ध्यान हो गए। इस रहस्य को ना समझ करके दोनों ऋषि भगवान जी के पास गए और उपालंब दिए। भगवान जी ने कहा कि हम भक्त पराधीन हैं, तुम दोनों ही हमारे भक्त हो, अतः हमने दोनों का कहा किया। ऋषियों को जब ये मालूम हुआ कि यही कन्या को ले गए, दोनों ने ही उनको शाप दिया कि मम अपकार कीनी तुम भारी, नारी बिरह तुम होब दुखारी। कपि आकृति तुम कीनी हमारी, करी हही कीस सहाय तुम्हारी। बाद में जब इन्हें आत्मस्वरूप का ज्ञान हुआ है तो ये बहुत ही पश्चाताप किए हैं और भगवान जी से शाप के मिथ्या हो जाने की प्रार्थना की, परंतु भगवान जी ने शाप को अपनी इच्छा कह करके दोनों को समझा बुझा करके विदा किया। आगे हैं श्री पराशर जी। ये ब्रह्मर्षि वशिष्ठ जी के पुत्र, महर्षि शक्ति जी के पुत्र एवं भगवान वेद व्यास जी के पिता हैं। इनकी माता का नाम अदृश्यंती है। इन्होंने 12 वर्षों तक माता के गर्भ में ही रह करके वेद अभ्यास किया। इनके द्वारा रचित पराशर स्मृति में धर्म अधर्म का बड़ा विवेकपूर्ण निर्णय किया गया है। धर्म के संबंध में इनका कथन है कि जो मनुष्य परम दुर्लभ मानव जन्म को पाकर भी काम परायण हो दूसरों से द्वेष करता है और धर्म की अवहेलना करता है, वह महान लाभ से वंचित रह जाता है। भगवत स्मरण की महिमा वर्णन करते हुए कहते हैं, कि प्रातःकाल, सायकाल, रात्रि में अथवा मध्यान्ह में किसी भी समय श्री नारायण का स्मरण करने से पुरुष के समस्त पाप तत्काल क्षीण हो जाते हैं।